आज की इस क्लास में आज मैं आप लोगों को पढ़ाने वाला हूँ कक्षा दसवीं के प्रश्नावली तीन के आगे के प्रश्नों को पढ़ाने वाला हूँ, जहाँ से हमें पढ़ना है। तो स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे देखो प्रश्न क्रमांक नौ, एक व्यक्ति और उसके पुत्र की वर्तमान आयु का योग पैंतालीस वर्ष है। पांच वर्ष पूर्व दोनों की आयु का गुणनफल उस व्यक्ति की आयु का चार गुना था। दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। दोनों की हमें क्या ज्ञात करना है? वर्तमान आयु ज्ञात करना है। तो कैसे हल होगा? तो देखो बहुत ही आसान है, कैसे हल करना है आपको। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे व्यक्ति और पुत्र का जिक्र हुआ है, तो यहाँ पे हम पुत्र को मान लेते हैं। पुत्र की वर्तमान आयु आयु बराबर एक्स वर्ष मानेंगे और पिता की वर्तमान आयु क्या मानेंगे? पिता की वर्तमान आयु बराबर यहाँ पे क्या मानेंगे भाई, ये तो एक चर वाला है, तो आपको पता है कि मान लो दोनों को योग करना है तो योग करने में कितना आएगा, एक्स वाई बराबर पैंतालीस, इस तरह से आ रहा है। अगर एक चर वाला होता तो हम इस तरह से इसको हल करते, लेकिन ये दो चर वाला है तो हम इस प्रकार से हल नहीं कर सकते। तो हम क्या करेंगे, हमें यहाँ भी एक्स में ही वैल्यू चाहिए, हम यहाँ पे वाई नहीं रख सकते। तो आपको पता होगा कि यहाँ पे एक्स तो एक मान फिक्स हो गया है, दूसरा जो वाई का मान है उसको हमें एक्स में बदलना है। कैसे बदलोगे? तो वाई को यहीं पे रहने दो, उसको उस पर ले जाओ, तो पैंतालीस माइनस एक्स। तो यहाँ पे देखो, यहाँ भी एक चार में प्राप्त हो गया, तो यहाँ पे पिता की वर्तमान आयु होगी पैंतालीस माइनस एक्स होगा। ठीक है, तो यहाँ पे निकल गया इस तरह से पैंतालीस माइनस एक्स। अब क्या करने के लिए कहा है प्रश्न में, अब कहा है प्रश्न में पांच वर्ष पूर्व, दोनों की आयु में पांच वर्ष पीछे जाएंगे, तो पांच वर्ष यहाँ पे प्रश्न अनुसार लिख सकते हो, अनुसार पांच वर्ष पूर्व पुत्र की आयु बराबर, पुत्र की वर्तमान आयु क्या है, एक्स है ना, तो एक्स में हम पांच वर्ष पीछे जा रहे हैं, तो एक्स माइनस पांच हो गया। और पांच वर्ष पूर्व पिता की भी आयु में पीछे जाएंगे, तो यहाँ पे पिता की आयु लिखो। पिता की आयु कितनी है, पैंतालीस माइनस एक्स है, और इसमें पांच पीछे जाएंगे, तो इसको थोड़ा हल कर लेते हैं। ये पैंतालीस माइनस एक्स माइनस पाँच इस तरह से, ठीक है। यहाँ पे माइनस के अंदर तो गुणा नहीं होगा, यहाँ पे कुछ गलती हुआ, चलो ठीक है, इसको हटा दो, ये कोष्ठक नहीं रहेगा, यहाँ पे कोष्ठक लगा दो तो आसान हो जाएगा। अब यहाँ पे ये प्लस है, ये माइनस है, घट जाएगा, तो घटने पे कितना प्राप्त हो रहा है, घटाने पे ये प्राप्त हो रहा है चालीस माइनस एक्स प्राप्त हो रहा है, तो चालीस माइनस एक्स वर्ष यहाँ पे इसका मान आया। ठीक है, अब क्या करने के लिए कहा है प्रश्न में, कहा है कि इन दोनों का, किन दोनों का, इसका और ये जो मान अभी हमें जो प्राप्त हुआ है, इन दोनों का गुणनफल करने के लिए कहा है। तो चलो भाई गुणनफल कर देते हैं। तो यहाँ पे है x माइनस पाँच और यहाँ पे क्या है चालीस और ये माइनस एक्स, यहाँ पे माइनस लगा लो, चालीस माइनस एक्स तो गुणनखंड करेंगे तो उस व्यक्ति की आयु, कौन है व्यक्ति देखो, यही है ना, पिता जो है व्यक्ति है, तो चालीस माइनस एक्स क्या हो जाएंगे, इस व्यक्ति की आयु का चार गुना हो जाएगा, तो ये चार गुना उस व्यक्ति के साथ लगा देंगे। देखो जस्ट अपोजिट हो रहा है, कौन वाले प्रश्न में, ये वाले प्रश्न में। जब मैं आपको दो चर वाला पढ़ा रहा था तो हर चीज हम छोटे के साइड में लगाते थे, लेकिन ये एक चर वाला है तो एक चर वाले में क्या करेंगे, जितना भी चीज लगाना है हमें बड़े के साइड में लगाना है, उल्टा होगा। एक जो एक चर वाले प्रश्न है इसमें उल्टा होता है, उसमें अलग होता है, तो दोनों में देखो अलग अलग हो रहा है, ठीक है। तो ये चीज डिफरेंस आपको देखने को मिल रहा है। कई लोग यहाँ पे पूछ दोगे कि सर आपने वहां पे अलग बताया था, यहाँ पे अलग बता रहे हो, ये कैसे हुआ? तो यही चीज मैं बताना चाहता हूँ कि वो दो चर वाला था, ये एक चर वाला है। एक चर में नियम बदल जाता है, दो चर में अलग नियम रहता है। दो चर में जितने भी हम वहां पे सॉल्यूशन करते हैं वो छोटे छोटे को ध्यान में रखते हुए करते हैं, यहाँ पे बड़े को ध्यान में रखते हुए करना पड़ रहा है, ठीक है। तो ये चीज आपको वहां पे और यहाँ से डिफरेंस देखने को मिलेगा। चलो आगे हल करते हैं। यहाँ पे देखो ये मान और ये मान दोनों एक दूसरे के राइट साइड में है, और ये भी गुणा में है, ये भी गुणा में, तो इसको यहीं से काट देते हैं ना, उस साइड ले जाएंगे, तीरा गुणा करके नीचे आएगा, नीचे आने के बाद कट जाएगा, तो मैं यहीं से इसको काट दिया। अब बचा क्या है, यहाँ पे x माइनस पाँच बचा है और यहाँ पे चार बचा है। इस पांच को उस पार ले जाओ तो ये हो जाएगा चार और इस साइड आके प्लस हो जाएगा पांच। तो यहाँ पे x का मान कितना प्राप्त हो गया, x का मान यहाँ पे प्राप्त हो गया नौ। तो देखो पुत्र की आयु, वर्तमान आयु कितना है, नौ। अब पिता की निकाल लेते हैं भाई, तो पिता की वर्तमान आयु निकालने का तरीका क्या है, चलो पिता की निकालते हैं वर्तमान आयु। वहां पे दिया हुआ था पैंतालीस माइनस एक्स, बस हमें यहाँ पे क्या करना है, पैंतालीस के सामने यहाँ पे नौ को रखना है, क्योंकि एक्स का मान नौ आया है तो पुत्र की जो आयु है उसको पिता की आयु में घटा देंगे तो आसानी से मान आ जाएगा। तो यहाँ पे घटाते हैं तो कितना प्राप्त हो रहा है, तो नौ इसमें घटाएंगे तो ये प्राप्त हो रहा है छत्तीस, ठीक है। तो यहाँ पे प्राप्त हो गया छत्तीस, तो यही क्या है इसका आंसर है। पिता की आयु छत्तीस वर्ष है और पुत्र की आयु नौ वर्ष है। तो इस तरह से आपको हल करने हैं, समझ में आ गया। इस तरह से यहाँ पे देखो आंसर आ गया। चलो आगे देखते हैं अब नेक्स्ट प्रश्न को। अगला प्रश्न जो हमें देखना है वो भी आयु से संबंधित है। तो देखो यहाँ पे क्या है, नीलमणि की पांच वर्ष पूर्व की आयु तथा आठ वर्ष पूर्व की आयु का गुणनफल कितना है, चालीस है। नीलमणि की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। अब यहाँ पे सिर्फ एक ही व्यक्ति का जिक्र हुआ है, सिर्फ नीलमणि, ठीक है, याद रखना किसका, नीलमणि। ना यहाँ पे उसके पिता है, ना माता है, ना भाई है, ना बहन, कुछ भी नहीं है। इसी की आयु में हम पांच वर्ष पहले पीछे जाएंगे, फिर दूसरी बार हम आठ वर्ष पीछे जाएंगे और उसके बाद इन दोनों का गुणनफल करेंगे तो चालीस आएगा कह रहा है। तो इसी के हिसाब से करते हैं, जैसा प्रश्न में कह रहा है वैसे ही हम करेंगे। तो चलो चलते हैं भाई, क्या कह रहा है, नीलमणि की, यहाँ पे लिखो पांच वर्ष पूर्व, यहाँ पे मुझे लिखना था मैं भूल गया, पांच वर्ष पूर्व नीलमणि की आयु, ठीक है, मान लो नीलमणि की जो आयु है, ठीक है, क्या है वो भी मैं भूल गया हूँ, चलो थोड़ा सा यहाँ पे ऊपर में और लिखते हैं, ठीक है, नीलमणि की आयु की वर्तमान आयु बराबर एक्स वर्ष। जब तक कि हम एक्स वर्ष नहीं रखेंगे, मतलब वर्तमान आयु नहीं रखेंगे, तब तक कि हम उसमें पांच वर्षों को कैसे घटाएंगे, इसलिए ये चीज मैं भूल गया था, तो भूल गया तो ऊपर में मैंने लिखा, अब नीचे में हम लिखने लिखेंगे पांच वर्ष पूर्व नीलमणि की आयु। अब इसकी वर्तमान आयु कितना है, एक्स है, और पीछे जा रहा है मतलब पांच को क्या कर देंगे, यहाँ पे माइनस कर देंगे, तो ये एक्स माइनस पांच वर्ष हो गया। दोबारा क्या कह रहा है, आठ वर्ष पीछे जाने के लिए कह रहा है, तो आठ वर्ष पूर्व नीलमणि की आयु, इस बार आठ वर्ष पीछे जाएंगे तो यहाँ पे x वर्तमान आयु है और आठ वर्ष पीछे मतलब x माइनस आठ वर्ष हो जाएगा, इस तरह से। अब प्रश्न क्या कहे, जो हमने पीछे गए हैं ना, जिन जिन देखो यहाँ पे पांच वर्ष पीछे पीछे गए हैं और यहाँ पे आठ वर्ष, इन दोनों को गुणनफल करने के लिए कहा है, तो गुणा करेंगे तो उनका गुणनफल कितना होगा, चालीस होगा, तो कर दो भाई x माइनस पांच और ये हो गया x माइनस आठ, दोनों का गुणनफल ये हो गया चालीस। अब इन दोनों का गुणा कर दो, गुणा करने पे कितना आ रहा है देखो, तो यहाँ पे आ रहा है x और x का गुणा होगा तो ये हो गया x का वर्ग हो गया, ये x इसको भी गुणा करेगा तो आठ एक्स हो जाएगा, फिर यहाँ पे माइनस है पाँच इसको इसको गुणा करेगा तो ये हो जाएगा माइनस पाँच एक्स हो जाएगा, ये माइनस है ये भी माइनस है प्लस हो जाएगा, और आठ पंचे कितना हो गया चालीस, तो ये हो गया चालीस और इस पार है चालीस दिया हुआ है। यहाँ पे एक्स का वर्ग, इन दोनों को जोड़ देते हैं तो आठ पाँच कितना होता है तेरह, तो माइनस तेरह एक्स हो गया, ये चालीस उस साइड ले जाते हैं, ये संख्या में ये भी संख्या में, तो देखो चालीस उस साइड उस साइड चला जाएगा तो यहाँ पे चालीस माइनस चालीस हो जाएगा, तो यहाँ पे बचेगा एक्स वर्ग माइनस तेरह एक्स बराबर ये दोनों घट के जीरो प्राप्त हो गया। अब यहाँ पे x को उभयनिष्ठ निकाल लेते हैं, दोनों में है तो, और यहाँ पे x बचेगा और माइनस तेरह इस तरह से बराबर जीरो। एक बार इसके साथ इन दोनों को लेकर हल करेंगे, दूसरी बार इसको और इसको लेकर हल करेंगे, तो हमारे पास x की दो वैल्यू प्राप्त हो जाएगी। तो पहली वैल्यू देखो, यहाँ पे इसको लेंगे तो x बराबर जीरो का जीरो ही आएगा। अब बचा है x माइनस तेरह बराबर जीरो, तो यहाँ पे x बराबर कितना प्राप्त हो गया तेरह, तो यहाँ पे आंसर क्या आएगा, x बराबर तेरह जो है इसका मेन आंसर होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आप रख सकते हैं नीलमणि की जो वर्तमान आयु है वो कितनी है, तेरह वर्ष है, तो यही इसका आंसर है। देख लो भाई, बहुत आसान था प्रश्न बनाना, बहुत ही आसानी से मैंने इसको हल कर दिया। चलो नेक्स्ट प्रश्न देखें।
बहुत ही इजी इजी प्रश्न है यहाँ पे, सारे प्रश्न बहुत ही इजी है। पता नहीं आप लोगों को कैसे टफ लगने लगता है सभी प्रश्न, जबकि देखो मैं हल कर रहा हूँ तो बहुत आसानी से सभी का आंसर जो है आ रहा है। चलो नेक्स्ट प्रश्न देखो यहाँ पे, कुछ विद्यार्थियों ने पिकनिक में जाने की योजना बनाई, उन्होंने भोजन पर व्यय के लिए चार सौ अस्सी रुपये इकट्ठे किए, लेकिन उनमें से आठ विद्यार्थी पिकनिक में नहीं जा पाए, जिससे प्रत्येक विद्यार्थियों को भोजन पर व्यय के लिए दस रुपये अधिक देने पड़े। बताइए कि पिकनिक पर कितने विद्यार्थी गए। हमें ये बताना है कि विद्यार्थी पर जाने वाले, मतलब जितने विद्यार्थी पिकनिक पे गए हैं ना, उनकी संख्या हमें यहाँ पे निकाल के बताना है। बहुत आसान प्रश्न है, चलो इसको भी हल करते हैं। यहाँ पे ये चीज नहीं बताया कि कितने विद्यार्थी गए हैं, लेकिन हम क्या करेंगे, उस विद्यार्थी को कुछ मानेंगे ना, बिना माने तो हम नहीं बना सकते। तो यहाँ पे हम मान लेते हैं, यहाँ पे ग्यारहवां प्रश्न जो है, यहाँ पे लिखो माना कुल विद्यार्थियों की संख्या लिख सकते हो या फिर पिकनिक पे जाने वाले विद्यार्थियों की संख्या लिख सकते हो। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं माना पिकनिक पे जाने वाले, पिकनिक में जाने वाले विद्यार्थियों की संख्या बराबर x। हम जितने भी विद्यार्थी पिकनिक में जाने वाले हैं उन सभी की संख्या को हम x मान लेते हैं, ठीक है। जाने वाले हैं, अभी गए नहीं है, प्लानिंग बनाए हैं वो लोग, और प्लानिंग बनाने के बाद जाने वाले हैं, उनकी संख्या क्या है, x है। जैसे कि प्रश्न में कहा है उसके हिसाब से हम चल रहे हैं। उसके बाद क्या है, सभी बच्चे पिकनिक में जा रहे हैं तो भोजन में कितना खर्चा होगा, सबको एक अनुमानित पता चल गया है कितना खर्चा होगा। तो वो उन लोगों ने क्या किया कि जितने जा रहे हैं वो सब के सब पैसा इकट्ठा कर लिए, ठीक है। तो कितना पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, चार सौ अस्सी रुपया। तो यहाँ पे लिखो x, यही तो है ना, जितने विद्यार्थी जाने वाले हैं सभी विद्यार्थी होते हैं। तो यहाँ पे x विद्यार्थी, x विद्यार्थियों द्वारा भोजन पर, पर ठीक है, भोजन पर व्यय हेतु, व्यय हेतु दी गई राशि, दी गई राशि कितनी है, चार सौ अस्सी रुपया। सभी के द्वारा इकट्ठा किया गया था कुल, उन्हें लगा था कि चार सौ अस्सी रुपया भोजन में खर्चा होगा, तो उन लोगों ने क्या किया कि चार सौ अस्सी रुपये इकट्ठा किए सभी विद्यार्थी के द्वारा। जिन लोगों ने प्लान बनाया है कि हम पिकनिक में जाएंगे, उन लोगों के द्वारा भोजन पर चार सौ अस्सी रुपये कुल मिला के व्यय होगा, ये सोच के उन लोगों ने इकट्ठा किया। अब हमारा काम क्या है कि हमारा काम ये है कि ये तो कुल कुल है दोनों, ये कुल विद्यार्थियों की संख्या है, ये कुल खर्चा है। तो हम क्या करेंगे कि हम एक विद्यार्थी द्वारा दी गई राशि को निकालेंगे। कुल के जगह में हमें क्या करना है, एक का निकालना है, तभी हम प्रश्न को आगे हल कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम निकाल लेते हैं, एक विद्यार्थी द्वारा एक सेकेंड, भोजन पर व्यय हेतु दी गई राशि कितना होगा भाई? कुल कुल के साथ भाग दे देंगे तो निकल जाएगा। तो कुल पैसा कितना है? कुल राशि 480 रुपया और कुल विद्यार्थी कितना है? एक्स है। दोनों को भाग देंगे तो एक विद्यार्थी द्वारा भोजन पर व्यय हेतु राशि निकल जाएगा। तो इस तरह से आपको भाग दे देने हैं, ठीक है। तो यहाँ पे निकल गया 480 अपान एक्स। एक्स की तो कोई वैल्यू नहीं है हमारे पास, मतलब हमें पता नहीं है कि विद्यार्थी की संख्या कितनी है, तो हम एक्स से ही भाग देंगे। तो एक्स से भाग देंगे तो यहाँ पे एक विद्यार्थी द्वारा भोजन पर दी गई राशि यहाँ पे निकल जाएगा। अब आगे हम पढ़ते हैं प्रश्नों को। तो आगे प्रश्नों को पढ़ने में क्या कह रहा है, आगे कह रहा है कि जितने लोग प्लान बनाए थे ना, उनमें से आठ विद्यार्थी कुछ कारणवश नहीं जा पाए, ठीक है, कुछ कारणवश वो नहीं जा गए, नहीं जा पाए। तो क्या होगा, जितने जितने विद्यार्थियों ने पिकनिक में जाने के लिए योजना बनाए थे उन सभी में से कुल विद्यार्थियों में आठ विद्यार्थियों को निकाल देना है। क्या करना है, आठ विद्यार्थियों को निकाल देना है। तो देखो योजना बनाने वाले कितने थे, पिकनिक में जाने वाले विद्यार्थियों की संख्या थी एक्स, जिन्होंने योजना बनाया था। अब इनमें से हम निकालने वाले हैं आठ विद्यार्थी को। यहाँ पे लिखो, यहाँ पे हमें क्या लिखना है, पिकनिक में, पिकनिक में आठ विद्यार्थी कुछ कारणवश, कुछ कारणवश नहीं जा पाएंगे, ठीक है, कुछ कारणवश नहीं जा पाएंगे। तो कुल विद्यार्थियों की संख्या एक्स थी और एक्स में हम आठ को कम कर देंगे। तो यहाँ पे एक्स माइनस आठ विद्यार्थियों को कम करेंगे तो कुल विद्यार्थी जितने जितने विद्यार्थियों ने योजना बनाया था उन सभी में हमें कितना कम करना है, आठ विद्यार्थियों को कम करना है। तो इस तरह से x माइनस आठ हमने कम कर दिया। तो जब इसमें हम कम कर रहे हैं तो भोजन में भी राशि व्यय, व्यय जो है वो कम होगा, होगा ना, तो भोजन में भी कम कर देते हैं। तो विद्यार्थियों द्वारा जो भोजन की राशि, चलो लिख लेते हैं यहाँ पे x माइनस आठ, क्योंकि यही हम कम कर रहे हैं तो x माइनस आठ विद्यार्थियों द्वारा भोजन पर व्यय हेतु आ, कम की गई राशि लिखना है, दी गई राशि नहीं लिखना है, कम की गई राशि, क्योंकि हम इसको कम कर रहे हैं, कम की गई राशि कितना होगा भाई? आपको पता है कि कुल राशि जो है वो 480 है और इसमें 8 विद्यार्थी अगर कम हो रहा है तो x माइनस आठ जो है इनके पैसे माइनस हो जाएगा। ये आपको पता चल गया। अब प्रश्न क्या कह रहा है? अब प्रश्न ये कह रहा है कि प्रश्नानुसार लिख लेते हैं। प्रश्न क्या कह रहा है कि प्रश्न ये कह रहा है कि जिसमें से प्रत्येक विद्यार्थियों को भोजन पर व्यय के लिए दस रुपया अधिक देना पड़ रहा है। अब देखो जो राशि है इसको कम नहीं करना चाहते, 480 राशि है, ये तो भोजन पे खर्च होगा ही होगा। इसके लिए बाकी जो विद्यार्थी जो बचे हैं ना, जो आठ कम करने के बाद उनको, मतलब जो बचे हैं उन सभी को दस रुपये अधिक पैसे लग रहे हैं। ठीक है, तो दस रुपये अधिक लग रहे हैं, तो इसको कैसे हल करेंगे? तो यहाँ पे हमारे पास जो 480 है इसको इस तरह से लिखेंगे, 480 x माइनस आठ लिखेंगे, फिर माइनस लिखेंगे, और यहाँ पे एक विद्यार्थी क्या है 480 अपान एक्स, इस तरह से करेंगे, और उन सभी को दस रुपये अधिक देना पड़ रहा है। ठीक है, तो ये सब ये विद्यार्थियों को कम करने के बाद हमें दस रुपये का अधिक भार देना पड़ रहा है। तो इस तरह से एक समीकरण बनेगा। ठीक, इसको याद रखना, समीकरण इस प्रकार से आपको बनाने हैं। अब आगे हल करते हैं इस समीकरण को। तो यहाँ पे देखो नीचे में हर बराबर नहीं है, तो सबसे पहले आपका काम क्या रहेगा, हर को बराबर करना। तो इन दोनों का साथ में गुणा, देखो कैसे करोगे, ये जो आठ माइनस एक्स है इसका गुणा ऊपर नीचे यहाँ पे करोगे, इस एक्स का ऊपर नीचे यहाँ पे गुणा करोगे, यही तो तरीका है ना। इसको हम कहते हैं लघुत्तम विधि कहते हैं। तो यहाँ पे 480 दिया हुआ था, इसके साथ एक्स से गुणा होके 480 अपान एक्स हो जाएगा। यहाँ पे दिया हुआ था x माइनस आठ और x का गुणा होगा तो ये x वर्ग हो जाएगा माइनस आठ एक्स हो जाएगा। यहाँ पे दिया हुआ था 480, ठीक है, तो 480 और जो मान था वो x माइनस आठ के साथ गुणा होगा तो एक x हो जाएगा, फिर माइनस और यहाँ पे आठ गुणी चार सौ अस्सी, इसे इस तरह से लिख लो, अब बाद में इसको हल करेंगे, ये एक्स वर्ग माइनस आठ एक्स इस तरह से और बराबर यहाँ पे दस लिख लेंगे। ठीक, तो यहाँ तक आपको समझ में आया। चलो आगे हल करते हैं। या हमारे पास दूसरा और तरीका था, देखो यहाँ पे ये थोड़ा लंबा जा रहा है तो हम क्या करेंगे, ये तरीका उपयोग नहीं करेंगे, डायरेक्ट हम क्या करेंगे, चलो ये वाला आप हटा दो, ये थोड़ा सा लंबा जाएगा। वहां पे प्रश्न में दिया हुआ था, दिखाता हूं मैं आपको, देखो यहाँ पे, ठीक है, दोनों में 480 है तो क्या करेंगे, पहले उभयनिष्ठ निकाल लेते हैं तो छोटा हो जाएगा। 480 480 दोनों से उभयनिष्ठ निकाल लो, तो उभयनिष्ठ निकालेंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये छोटा हो जाएगा। तो देखो ये रहा 480, हम उभयनिष्ठ निकाल लेते हैं, यहाँ पे बचेगा वन अपान एक्स माइनस आठ, यहाँ पे माइनस वन अपान एक्स, इस तरह से बचेगा और यहाँ पे दस है। इसको हम उस पार ले जाते हैं तो यहाँ पे ये गुणा के रूप में, देखो ध्यान देना गुणा के रूप में मतलब कहाँ पे जाएगा, नीचे में जाएगा। तो यहाँ पे बचेगा वन एक्स माइनस आठ बचेगा और वन अपान एक्स बराबर दस अपान ये हो जाएगा चार सौ अस्सी। ये एक जीरो एक जीरो यहाँ पे कट गया तो यहाँ पे वन अपान अड़तालीस बचा, ठीक है। यहाँ पे हमने इसको भी काट दिया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, देखो नीचे के हर बराबर नहीं है तो हम हर को बराबर करेंगे। तो हर को बराबर करने का तरीका क्या है, इन दोनों का ऊपर नीचे गुणा कर देंगे एक्स का, तो एक्स ऊपर भी गुणा हो गया नीचे भी गुणा होगा, तो एक्स एकम एक्स मतलब एक्स दूनी वर्ग हो जाएगा। फिर यहाँ पे आठ एक्स हो जाएगा, इसका ऊपर गुणा करेंगे और नीचे भी गुणा करेंगे तो यहाँ पे एक्स माइनस आठ हो जाएगा और नीचे के साथ गुणा करेंगे तो एक्स वर्ग माइनस आठ एक्स हो जाएगा और यहाँ पे वन अपान अड़तालीस यहाँ पे प्राप्त हो रहा है। अब देखो क्या करने वाले हैं भाई, ये दोनों मान बराबर है, इसका मतलब इसे हम एक बार अब लिख सकते हैं एक्स वर्ग माइनस आठ एक्स, और यहाँ पे ये जो मान है इसको हल कर लेते हैं। तो ये माइनस के अंदर गुणा करेंगे तो ये मान देखो जो माइनस में ये इस तरह से आपको लिखना है इसको, ठीक है। तो माइनस के अंदर गुणा करेंगे, जो माइनस में है वो प्लस प्लस क्या हो जाएगा माइनस में, तो एक्स क्या हो जाएगा माइनस में हो जाएगा, प्लस में था और ये प्लस में है तो क्या हो जाएगा, ये माइनस में क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, ये आठ हो जाएगा इस तरह से। और यहाँ पे वन अपान अड़तालीस, ये और ये प्लस माइनस होने के कारण कट गया। अब यहाँ पे जो मान है इसको हमें ऊपर ले जाना है तो तिरिया गुणा करके हम ऊपर ले जाएंगे और ये वाला मान भी ऊपर ले जाते हैं, जिससे क्या होगा गुणनखंड करने में आसानी होगी, क्योंकि अब ये प्रक्रिया हो रहा है गुणनखंड करने वाला। तो इस तरह से हम ऊपर ले जाएंगे तो यहाँ पे आ गया आठ गुणित अड़तालीस कर लो, बाद में गुणा कर लेंगे इसको। इसके बाद यहाँ पे क्या है एक्स है वर्ग माइनस आठ एक्स दिया है, इन दोनों को गुणा कर लो भाई, तो अट्ठी अट्ठी चौंसठ का चार, छः हासिल, और आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस और छः कितना होता है अड़तीस, तो ये हो गया अड़तीस, ठीक है, तीन सौ चौरासी आ गया। और यहाँ पे एक्स वर्ग माइनस आठ एक्स, इसको अब जमाते हुए हम लिख लेते हैं और इसको उस साइड ले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं यहाँ से लिख लेता हूँ इसको एक्स वर्ग माइनस आठ एक्स, और ये उस साइड जाके क्या हो जाएगा माइनस हो जाएगा तीन आठ चार, और जीरो यहाँ पे बचेगा तो हम अल्टी पल्टी कर लेते हैं। तो जमाने में कोई भी चिन्ह परिवर्तन नहीं होता है, आपको पता है ना, तो इस तरह से आप इसे लिख सकते हो। तो यहाँ पे देखो एक समीकरण मिल गया हमें। अब हम क्या करेंगे, इसका गुणनखंड करेंगे। आपको गुणनखंड करने वाला प्रश्न पता होगा कैसे करते हैं।
इस तरह से तीन सौ चौरासी को रखो, गुणा कर देते हैं, सबसे छोटी संख्या दो से जा रहा है, दो से करेंगे, ये हो जाएगा दो दूनी, सॉरी दो एकम होगा, दो एकम, दो निया और दो दूनी, फिर दो से जा रहा है तो ये हो गया दो निया अट्ठारह, ठीक है, नौ और दो छक्के, फिर दो से जा रहा है दो तिया और दो अट्ठे, फिर दो से जा रहा है दो एकम दो निया। अब ये दो से नहीं जाएगा, अब ये किससे जा रहा है, अब ये डायरेक्ट, एक मिनट यहाँ पे कुछ गलती थोड़ी हुई, अगर थोड़ा भी गलती होता है ना तो यहाँ पे ये प्रश्न जो है वो गलत हो जाएगा। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है कि गलत नहीं करना है। हाँ यहाँ पे देखो मैं आपको खुद कह रहा था कि यहाँ पे गलती नहीं करना है, और देखो मैं खुद गलती किया हूँ। कहाँ पे, देखो दो चौके आठ होगा, ठीक है, दो चौके आठ, फिर एक बचेगा, फिर दो अट्ठे, इस तरह से, फिर दो से करेंगे तो दो दूनी और यहाँ पे दो चौके, इस तरह से आ गया। अब यहाँ पे फिर से करते हैं तो यहाँ पे दो एकम दो दूनी, फिर दो से जा रहा है, देखो लगातार दो से जाते जा रहा है, तो दो छक्के, फिर दो से करेंगे दो तिया, फिर तीन एकम, इस तरह से यहाँ पे हो रहा है। देखो इस तरह से यहाँ पे देखते हैं कितने जोड़े बन रहे हैं, ये जोड़ा, ये जोड़ा, ये जोड़ा और ये दोनों जोड़ा नहीं बन रहा है, ठीक है। तो देखो कितना है, एक दो तीन चार, ठीक है, चार हो गया। इन चारों को गुणा कर देंगे और इन चारों को गुणा कर देंगे, तो ये चारों को हम गुणा करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, यहाँ पे एक मान प्राप्त हो गया सोलह। अब इन चारों को गुणा करो तो यहाँ पे दो दूनी चार और चार दूनी आठ और आठ तिया कितना हो गया चौबीस, यहाँ पे एक हो गया चौबीस। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, इन दोनों संख्याओं को देखना है कि इसके साथ जोड़ना है कि घटाना है। तो ये बताएगा यहाँ पे, यहाँ पे क्या लगा है माइनस, मतलब बड़ी संख्या क्या रहेगा माइनस में रहेगा और छोटी संख्या प्लस में रहेगा, तब आ जाएगा यहाँ पे माइनस आठ। तो देखो घटा दो भैया, माइनस आठ आ गया, बड़ी संख्या माइनस में रहेगा। हम क्या करेंगे, इसके स्थान पे हम ये अब रख सकते हैं, तो रख दो, तो ये हो गया एक्स का वर्ग माइनस यहाँ पे है चौबीस एक्स और प्लस रहेगा सोलह एक्स माइनस तीन सौ चौरासी बराबर जीरो। जोड़ा बना लेते हैं, इस जोड़े से क्या बाहर निकलेगा, इस जोड़े से एक्स बाहर निकलेगा, ये एक्स माइनस चौबीस और यहाँ पे प्लस सोलह को भी बाहर निकाल लेते हैं, तो ये एक्स हो गया, सोलह के पहाड़े में ही आता है। आपको पता है जब हम यहाँ पे अंडर रूट करके हल कर रहे हैं तो ये इस प्रकार से निकला है, मतलब ये सोलह के पहाड़े में आएगा ही आएगा। देख सकते हो यहाँ पे सोलह हुआ है ना, तो सोलह के पहाड़ा में आएगा ही आएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, बस सोलह के पहाड़ा में कितने बार आ रहा है ये बता रहा है चौबीस बार आ रहा है। यहाँ पे सोलह और चौबीस दोनों गुणा करोगे तो ये मान आ ही जाएगा। तो यहाँ पे माइनस यहाँ पे चौबीस हो जाएगा बराबर जीरो। यहाँ सुबह नीचे निकल जाएगा एक्स माइनस चौबीस, बचा है उसको दूसरे कोष्टक में लिख लेते हैं सोलह बराबर जीरो। एक बार इसको इसको लेकर हल करेंगे, दूसरी बार इसको और इसको लेकर, तो यहाँ पे एक्स माइनस चौबीस बराबर जीरो और एक्स प्लस सोलह बराबर जीरो।
तो x बराबर यहाँ पे चौबीस आ गया और यहाँ पे x बराबर ये सोलह उस पार जाके क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। अब यहाँ पे देखो ये माइनस में प्राप्त हो रहा है, इसलिए ये अमान्य है, ठीक है, ये अमान्य है। तो क्या करेंगे हम, इसको मान्य करेंगे। तो मान्य करने के लिए हम क्या करेंगे, हमारे पास एक मान दिया हुआ था, ठीक है, आठ आठ विद्यार्थी कम करने वाला, आप लोगों को पता है x का मान टोटल जो विद्यार्थी है वो कितना है, कुल विद्यार्थी चौबीस है। अब इस चौबीस विद्यार्थियों में से आठ विद्यार्थी कम कर देंगे, तो हम क्या करेंगे, कम करने वाले जो नहीं जाने वाले विद्यार्थी, यहाँ पे लिख लो पिकनिक में नहीं जाने वाले विद्यार्थी, विद्यार्थियों लिख लो, विद्यार्थियों की संख्या, संख्या कितनी है भाई, x माइनस आठ था। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, x का मान तो चौबीस है, कुल विद्यार्थी चौबीस विद्यार्थी जाने वाले थे, जिनमें से आठ को घटा देना है, आठ अब नहीं जा रहे हैं, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ गया सोलह, ठीक है। तो देखो सोलह प्लस प्लस में प्राप्त हो गया और यही क्या इसका आंसर है। देखो बहुत आसान था प्रश्न, बस आपको दिमाग लगाना है और हल करना है। तो जैसे मैं हल कर रहा हूँ, अगर वैसे हल करता हूँ तो आसानी से आपसे पूरा प्रश्न बन जाएगा। चलो आगे देखते हैं। अब आते हैं अंतिम प्रश्न में। हमारा अंतिम प्रश्न क्या है भाई, देखो यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो, कक्षा दसवीं की टेस्ट परीक्षा में कमल के अंग्रेजी और गणित विषयों के प्राप्तांकों का योग चालीस, यदि गणित विषय में उसके प्राप्तांक पहले की तुलना में तीन अधिक और अंग्रेजी विषय में प्राप्तांक पहले की तुलना में चार कम हो जाए तो उसके दोनों विषय दोनों विषयों के प्राप्तांकों का गुणनफल तीन सौ साठ हो जाता है। गणित और अंग्रेजी में कमल के प्राप्तांक ज्ञात कीजिए। अब गणित और अंग्रेजी दोनों विषय में हमें कमल के प्राप्तांक ज्ञात करना है। चलो इसको कैसे हल करेंगे, तो हम क्या करेंगे, कमल के जो गणित है और अंग्रेजी है इन विषयों में कुल कितना अंक प्राप्त किया है इसको पहले हमें कुछ मानना होगा, ठीक है, दोनों विषयों को। तो देखो एक व्यक्ति का जिक्र हुआ है तो हमें व्यक्ति नहीं मान, मानना है, हमें क्या मानना है, उनके विषय, क्योंकि विषय ही पूछा है प्रश्न में, जो पूछा जाता है उसी को माना जाता है। तो यहाँ पे लिखो माना गणित में, गणित में कमल को, को एक्स अंक मिले, ठीक है, एक्स अंक उन्हें मिल रहा है। और गणित और अंग्रेजी दोनों विषयों का योग कितना होता है, चालीस कह रहा है। तो यहाँ पे आपको पता है कि एक है गणित और एक है हमने वाई माना है क्या, लगभग ये एग्जाम्पल है ना, मैं बता रहा हूँ। वाई को हमने क्या माना है, अंग्रेजी, और दोनों का योग करने पर चालीस आ रहा है, लेकिन ये एक चर वाला है, तो आपको पता है कि वाई जो है अमान्य है। तो फिर क्या करेंगे, ये एक्स को उस साइड ले जाएंगे तो वाई की वैल्यू हमें मिल जाएगा जो एक चर वाला हो जाएगा। तो x माइनस यहाँ पे क्या आ जाएगा चालीस। तो यहाँ पे अब आप लिख सकते हो अंग्रेजी में कमल को 40 माइनस एक्स अंक मिले। देखो इस तरह से आपको लिखना है। फिर आगे प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न ये कह रहा है कि विषय में प्राप्तांक जो पहले की तुलना में है ना तीन अधिक, ठीक है, गणित में तीन अधिक होगा और अंग्रेजी में चार कम हो जाएगा। तो हमें क्या करना है, गणित में हमें तीन बढ़ाना है और अंग्रेजी में हमें क्या करना है, तीन कम करना है। तो चलो देखो कैसे हल होगा। गणित में यहाँ पे लिखो, गणित में कमल, देखो गणित में कमल पहले से, पहले की तुलना में या पहले से तीन अधिक अंक प्राप्त किए, पहले की तुलना में, तुलना में तीन अंक अधिक प्राप्त किए, ठीक है, प्राप्त कर रहा है। तो पहले क्या था, एक्स था, अब पहले की तुलना में तीन अधिक, अधिक का मतलब एक्स में तीन जोड़ देंगे तो अधिक हो जाएगा, ठीक। अब इसी तरह से अंग्रेजी में भी करते हैं। अंग्रेजी में कमल पहले की तुलना, तुलना में चार कम, ठीक है, पहले जितना पाया था उसमें और चार कम हो गया इस बार, तो चार कम अंक प्राप्त किए। इसका मतलब क्या होगा कि यहाँ पे है पहले जो था वो चालीस माइनस एक्स था और चार कम कर रहे हैं तो माइनस कर देंगे इस तरह से, इसको घटा दो तो कितना प्राप्त होगा, ये छत्तीस हो जाएगा माइनस एक्स, तो छत्तीस माइनस एक्स यहाँ पे प्राप्त हुआ और यहाँ पे एक्स प्लस तीन प्राप्त हुआ। फिर प्रश्न क्या कह रहा है, प्रश्न ये कह रहा है कि दोनों का अगर हम गुणनफल करते हैं तो तीन सौ साठ मिलता है, किन दोनों का, इन दोनों का, ठीक है, किन दोनों का, इन दोनों का गुणनफल करना है, तो कर दो भाई गुणनफल। तो यहाँ पे x प्लस तीन और ये हो गया छत्तीस माइनस एक्स, दोनों का गुणनफल करने पर तीन सौ साठ अंक मिलता है। तो इस तरह से यहाँ पे एक समीकरण हमें प्राप्त हो गया। अब इसको थोड़ा सा हल कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये हो जाएगा छत्तीस एक्स, इसका अंदर गुणा करेंगे, फिर माइनस ये एक्स एक्स क्या हो गया, एक्स का वर्ग हो गया, फिर यहाँ पे प्लस प्लस लगा दो, तीन और छत्तीस कितना हो जाएगा, छत्तीस और तीन तो छः, बारह छत्तीस अट्ठारह का आठ, हासिल आई एक, तीन तीन नौ और एक दस, एक सौ आठ हो जाएगा यहाँ पे। फिर ये प्लस ये माइनस तो माइनस ही रहेगा और यहाँ पे तीन एक्स हो जाएगा और बराबर इस साइड दिया तीन सौ साठ दिया हुआ है।
यहाँ पे एक्स का वर्ग कहाँ पे, यहाँ पे देखो, तो एक्स का वर्ग हमें क्या चाहिए, यहाँ पे प्लस में चाहिए। तो क्या करेंगे, इसको जब हम प्लस में लिखेंगे तो जितने मान प्लस में रहेगा उसको माइनस लिखना है और माइनस में रहेगा वो प्लस में हो जाएगा। तो पूरे पद के साथ ऐसा होगा। तो यहाँ पे एक्स वर्ग प्लस में लिख लेते हैं और आगे से जमाते हुए लिखेंगे, ठीक है। तो ये क्या बन गया, प्लस हो गया। फिर यहाँ पे क्या देखो छत्तीस दिया है, तो ये हो जाएगा माइनस छत्तीस हो जाएगा, क्योंकि किसमें था ये, प्लस में है। और यहाँ पे देखो किसमें है ये, माइनस में, तो ये प्लस हो जाएगा तीन एक्स, ये प्लस में मतलब ये माइनस में हो जाएगा वन जीरो एट। और यहाँ पे ये किसमें है, प्लस में है, तो यहाँ पे ये तीन सौ साठ भी माइनस में हो जाएगा। इस तरह से ये हो गया एक्स का वर्ग। इन दोनों को घटा देते हैं तो यहाँ पे तैंतीस एक्स आ जाएगा, यहाँ पे माइनस एक सौ आठ दिया है, ये अंदर आएगा तो ये प्लस तीन सौ साठ हो जाएगा बराबर जीरो। यहाँ पे एक्स का वर्ग माइनस तैंतीस एक्स, और इसको घटाते हैं तो ये मान प्लस वाला बड़ा रहेगा, मतलब प्लस में आएगा मान, इसको घटाएंगे तो यहाँ पे दो प्राप्त हो गया, और ये हो गया नौ में तीन, एक सेकंड एक सेकंड, यहाँ पे क्या है, हाँ ठीक है ठीक है, दो हो गया, ठीक है, यहाँ पे दो प्राप्त हो गया, और यहाँ पे इसे एक उधार दिए तो ये पाँच हो गया, और ये जीरो तो पाँच आ जाएगा, और यहाँ पे दो आ जाएगा, तो यहाँ पे दो सौ बावन आ गया यहाँ पे, ठीक है, तो दो सौ बावन यहाँ पे प्राप्त हो गया बराबर जीरो, इतना यहाँ पे प्राप्त हुआ। अब क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे गुणनखंड करेंगे, आपको पता है, देखो गुणनखंड कैसे करते हैं, यहाँ पे कोई भी राशि दो के साथ ऐड नहीं है तो हम डायरेक्ट इसका बस गुणनखंड करेंगे, ऐड होता तो इन दोनों को गुणा करने के बाद गुणनखंड करते ना। तो यहाँ पे दो सौ बावन है, दो एकम दो दूनी दो छक्के, फिर दो से करो, दो छक्के दो तिया, अब ये दो से नहीं जाएगा, अब तीन से जाएगा, तीन दूनी तीन एकम, अभी भी ये तीन से जा सकता है, तो देखो तीन सत्ते इक्कीस, अब ये सात से जाएगा सात एकम, इस तरह से ये गुणा होगा। अब हम क्या करेंगे, अब हम इन तीनों को एक साथ गुणा कर देंगे और इन दोनों को एक साथ गुणा कर देंगे, ठीक है। तो देखो ये छोटी छोटी राशि है, उसके बाद एक बड़ा आया, अब ये दोनों क्या है, ये सबसे बड़ा और ये मंझला वाला है, तो इन दोनों को गुणा होगा तो देखो क्या आएगा, तो यहाँ पे प्राप्त हो गया दो दूनी चार, चार दूनी आठ, चार तिया बारह, यहाँ पे ये बारह प्राप्त होगा, और इन दोनों को गुणा करने पर कितना प्राप्त है, सात चौदह सात इक्कीस, यहाँ पे इक्कीस प्राप्त हो गया। अब ये डिसाइड करेगा कि यहाँ पे हमें प्लस लेना है कि माइनस लेना है, तो देखो यहाँ पे माइनस रहेगा और यहाँ भी क्या रहेगा माइनस, तभी तो दोनों मान अगर माइनस में रहेगा तभी ये जुड़ेगा ना तैंतीस, तो यहाँ पे जुड़ के कितना प्राप्त होगा माइनस तैंतीस, इस तरह से प्राप्त हो जाएगा। तो हम इसके स्थान पे क्या रख सकते हैं, ये दोनों मान रख सकते हैं, तो एक्स वर्ग माइनस इक्कीस एक्स माइनस बारह एक्स प्लस दो पाँच दो बराबर जीरो, जोड़ा बना लो भाई, इस जोड़े से एक्स बाहर निकल गया, एक एक्स बचेगा और माइनस इक्कीस यहाँ पे, फिर यहाँ पे माइनस और ये बारह जो है बाहर हो गया, तो जो मान प्लस में है वो माइनस, माइनस जो है प्लस में हो जाएगा अंदर में, तो ये माइनस में था एक्स वाला तो ये अंदर जाके प्लस, ये प्लस में तो क्या हो जाएगा माइनस में हो जाएगा, और ये बारह के पहाड़े में कितने बार में कट रहा है, ये इक्कीस बार में, तो इसलिए यहाँ पे इक्कीस हो जाएगा। ये आपको कहाँ से पता चलेगा, देखो यहाँ पे बारह और इक्कीस आए ना, तो बारह इक्कीस इन दोनों को देखो गुणनखंड में ये हमें प्राप्त हुआ था, इन दोनों को गुणा करेंगे तो इतना ही मिलेगा, आपको पता है। इसलिए ये बारह जो है आसानी से दो सौ बावन को आसानी से काट सकता है। तो कितने बार में काटा, इक्कीस बार में, इस तरह से। तो यहाँ से इन दोनों से उभयनिष्ठ निकल गया एक्स माइनस इक्कीस, और जो बचा उसको दूसरे कोष्टक में लिखते हैं एक्स माइनस बारह बराबर जीरो। यहाँ पे एक्स माइनस इक्कीस बराबर जीरो लेके पहले हल करेंगे, इसके बाद एक्स माइनस बारह बराबर जीरो, तो एक्स बराबर यहाँ पे इक्कीस आ गया, इसका मान निकल गया, और इसके बाद है एक्स बराबर बारह, यहाँ पे इसका भी मान निकल गया, ठीक है। तो x की दो वैल्यू यहाँ पे प्राप्त हो रहा है। अब ध्यान देना, x की दो वैल्यू, तो इसका मतलब क्या है, x की दो वैल्यू प्राप्त होना मतलब एक वैल्यू मान लो, ये मान लो पहले वाला लगभग मान, ठीक है, पहले वाले में अगर मान लो ये गणित है तो एक अंग्रेजी मिला, ठीक है, तो ये कैसे होगा, अभी भी कंफर्म नहीं हुआ है ये गणित है कि अंग्रेजी है। तो हम क्या करेंगे, दो बार इसको रखेंगे, दोनों को कहाँ पे रखेंगे, देखो यहाँ पे मैं बताता हूँ, दोनों अभी क्लियर नहीं हुआ कि ये गणित कौन है कौन अंग्रेजी है। तो इसके लिए हमें क्या करना है, यहाँ पे जाना है, ठीक है। यहाँ पे मान लो अगर x की वैल्यू, एक सेकंड आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, यहाँ पे देखो गणित में कमल को x अंक मिले, ठीक है, ध्यान देना x अंक मिले, तो मान लो मैं x का मान पहले में क्या रखता हूँ इक्कीस, तो इन दोनों में हमें रखना है बारी बारी से, ठीक है। पहले में मान लो x का मान क्या है इक्कीस, तो एक तो निकल गया, गणित के लिए अभी कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखो गणित के लिए, गणित के लिए, तो गणित के लिए तो x का एक मान क्या प्राप्त हो गया, इक्कीस प्राप्त हो गया, और जब आ, गणित का हो गया इतना, ठीक है, ये गणित का हो गया। अब अंग्रेजी के लिए करेंगे, ध्यान देना, अंग्रेजी के लिए यहाँ पे करेंगे तो अंग्रेजी, ठीक है, इक्कीस वहीं पे रखेंगे ना अंग्रेजी के लिए, तो यहाँ पे अंग्रेजी के लिए करते हैं तो यहाँ पे चालीस माइनस इक्कीस रखेंगे, ठीक है, दोनों में हम इक्कीस रखेंगे, याद रखना, ठीक है। अभी क्या रखना है, x की वैल्यू हम दोनों में इक्कीस रख रहे हैं, तो गणित के लिए यहाँ पे इक्कीस प्राप्त हुआ और अंग्रेजी के लिए यहाँ पे मान कितना प्राप्त होगा, इक्कीस घटाएंगे तो उन्नीस प्राप्त होगा ना, तो यहाँ पे आ गया उन्नीस आ गया, ठीक है, अंग्रेजी में उन्नीस प्राप्त हुआ, याद रखना, और गणित में कितना प्राप्त हुआ इक्कीस। अब क्या करेंगे, दूसरे बार हमें इन्हीं दोनों में क्या रखेंगे, बारह रखेंगे इस बार, ठीक है, बारह रखते हैं। तो यहाँ पे गणित जो है, गणित, ठीक है, गणित के लिए तो x बराबर इस बार कितना प्राप्त हो गया, बारह प्राप्त हो गया। अब अंग्रेजी के लिए निकालते हैं, लिए, ठीक है, अंग्रेजी के लिए निकालेंगे तो कितना प्राप्त होगा भाई, अंग्रेजी के लिए निकालेंगे तो यहाँ पे 40 माइनस एक्स, मतलब 40 में हम कितना घटा देंगे, 12 घटा देंगे, तो यहाँ पे कितना प्राप्त होगा, यहाँ पे 28 प्राप्त हो जाएगा। तो देखो दो बार अलग अलग वैल्यू प्राप्त हो, आपको ये दोनों वैल्यू बारी बारी से रखना है और इस तरह से आपको आंसर लाना है। आप लोग मैच कर लेना, आपका आंसर जो है यही आया होगा। जब आप गणित के लिए पहले वैल्यू आप 21 रखते हैं, देखो 21 रखोगे तो गणित का मान यहाँ पे 21 आ जाएगा और अंग्रेजी का मान कितना आ जाएगा, यहाँ पे एक्स का मान 21 रखोगे तो 19 आ जाएगा। जब आप 12 रखते हो तो 12 रखने पर गणित के लिए एक्स का मान 12 और अंग्रेजी के लिए कितना प्राप्त हो जाएगा, 28। तो इस तरह से ये पूरा प्रश्नावली कंप्लीट हो गया। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट प्रश्नावली को देखेंगे।